हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त विकास, और आज मैं आपको बताऊंगा कि Sushant Singh Rajput की आखिरी फिल्म यानी कि dil bechara हॉटस्टार पर रिलीज़ हो रही है 24 जुलाई को। Sushant Singh Rajput की आखिरी फिल्म dil bechara, जो कि बेस्ड है फॉल्ट इन आवर स्टार्स यानी कि the fault in our stars Hollywood की एक फ़िल्म है जिसके ऊपर, जिसको लेकर ये रीमेक बनाया गया है हिंदी में। इसके डायरेक्टर हैं मुकेश छाबड़ा और ये फिल्म रिलीज़ की जाएगी डायरेक्टली ओटीटी प्लेटफॉर्म पर यानी कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 24 जुलाई को। उनकी शूटिंग पिछले साल नवंबर में ही ख़त्म कर दी गई थी, लेकिन थिएटर्स ना मिलने की वजह से इस फिल्म को रिलीज़ रोक के रखा गया था। शायद पहली बार हो रहा है इंडिया में कि कोई भी एक जो स्टार है उसके डेथ के बाद उसकी कोई आने वाली फिल्म, नई फिल्म बिल्कुल ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हो रही है। फिल्म में म्यूज़िक दिया है ए आर रहमान ने, जो कि बहुत दिनों के बाद किसी हिंदी फिल्म में म्यूज़िक दे रहे हैं, तो उम्मीद करते हैं कि म्यूज़िक बहुत ही अच्छा होगा। Fault in our stars American film थी और इसके भी जो ये भी जो फिल्म थी ये एक नॉवेल के ऊपर बेस्ड थी और उसी फिल्म की ये रीमेक है। फॉल्ट इन आवर स्टार्स की कहानी होती है दो टीनेजर्स की, जिसमें से कि एक जो लड़का होता है उसे पहले से कैंसर होता है, जो लड़की होती है उसे सांस लेने में तकलीफ़ टाइप की कोई किसी तरह की बीमारी होती है, तो उसे हमेशा अपने साथ एक ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर घूमना होता है। जो लड़का होता है वो आ, आ, हेज़ल यानी कि जो लड़की होती है उससे काफ़ी घुल मिल जाता है और बाद में दोनों में प्यार हो जाता है और फिर ये कहानी आगे बढ़ती है और फिर जहाँ हम देखते हैं कि दोनों की फैमिलीज़ भी काफ़ी आपस में घुल मिल जाती है। फॉल्ट इन आवर स्टार्स देखकर काफ़ी तौर से मैं कह सकता हूँ कि ये डिप्रेशन के ऊपर भी बेस्ड फिल्म है। आप इसको बहुत ज़्यादा रिलेट करेंगे sushant की लाइफ से। जो लोग देखेंगे इसे वो बहुत ही ज़्यादा फील करेंगे कि ये उनकी लाइफ के ऊपर ये फिल्म बेस्ड है। लेकिन ये फिल्म बेस्ड है the fault in our star novel के ऊपर। फॉल्ट इन आवर स्टार्स एक बहुत ही अच्छी फिल्म थी और इसे आईएमडीबी पर भी सिक्स या सेवन सेवन रेटिंग मिली है और मैंने देखी थी पूरी फिल्म। फिल्म dil bechara सभी के लिए अवेलेबल होगा और इसके लिए आपको कोई हॉटस्टार वीआईपी या कोई प्रीमियम सब्सक्रिप्शन नहीं लेना होगा, ये सब के लिए फ्री होगा। आप बस ऐप डाउनलोड करके और 24 जुलाई को dil bechara देख सकते हैं। वैसे इस फिल्म को प्लान किया गया था हॉल में रिलीज़ करने के लिए, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से ये फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हो रही है। बहुत ही अच्छा होता अगर Sushant सिंह आज ज़िंदा होते और हमारे बीच होते तो ये फिल्म और शायद सबको अच्छा लगता देखने में, लेकिन हम कुछ नहीं कर सकते हैं इस बारे में। और 24 जुलाई को ये फिल्म रिलीज़ होगी तो आप ज़रूर देखिए। फॉल्ट इन आवर स्टार्स देखकर अमेरिका के कुछ जो टीनेजर्स हैं उन्होंने भी सुसाइड किया था, तो ये फिल्म काफ़ी बन गई थी, बहुत ही ज़्यादा चर्चे में रही थी। और क्योंकि उस फिल्म में काफ़ी डिप्रेशंस दिखाया गया है, डिप्रेशन के क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं वो दिखाया गया है। एक लड़का जो कैंसर से ऑलरेडी जूझ रहा है, एक लड़की जिसको भी लगभग कैंसर ही है, और वो लड़का जो आखिरी में जाकर मर जाता है, और फिर उसके बाद जो फिल्म का जो दिखाया गया है वो आपको भी देखकर थोड़ा सा ये लगेगा, क्योंकि ये एक बहुत ही ट्रेजेडी वाली फ़िल्म थी। तो मैं इस तरह की फ़िल्में देखना ज़्यादा पसंद नहीं करता हूँ, लेकिन मैं ये फ़िल्म ज़रूर देखूँगा, dil bechara. मैं आपको फिर से बता दूँ कि ये फ़िल्म सबके लिए अवेलेबल होगी, यानी इसके लिए आपको कोई पैसे नहीं देने होंगे, बिल्कुल फ्री होगा ये हॉटस्टार पर, और आप इसे घर बैठे आराम से अपने मोबाइल फ़ोन, अपने टैबलेट और अपने लैपटॉप में देख सकते हैं। 24 जुलाई का इंतज़ार कीजिए, ये फ़िल्म आपके मोबाइल स्क्रीन पर ही आ जाएगी। ये था मेरा आने वाली फ़िल्म dil bechara के लिए रिव्यू, और एक तरह से ये रिव्यू नहीं है, ये एक तरह से अनाउंसमेंट है कि अभी अभी ट्विटर पे हॉटस्टार ने अपलोड किया, तो मैंने सोचा कि मैं आपको बता दूं। तो चलिए अगले रिव्यू तक के लिए गुड बाय। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें। Thank.